ओम शांति। कोई भी भाई या बहन जब ईश्वरीय ज्ञान लेता है, जो ज्ञान स्वयं भगवान ने दिया है, और जब उसे निश्चय हो जाता है और उसे Prabhu Milan की अनुभूति होने लगती है, उसे सत्य मार्ग मिल जाता है, उसका नशा चढ़ जाता है, खुमारी हो जाती है, वाह मेरा भाग्य, भगवान मिल गए। और बाबा जो लक्ष्य मुरलियों में देता है उसको बहुत दृढ़ता होती है, मैं नर से नारायण, नारी से लक्ष्मी अवश्य बनूंगा, मैं रोज आठ घंटे योग कराऊंगा, वाह मेरे तो भाग्य खिल खुल गए, सत्य मार्ग मिल गया, मैं कितने अंधकार में भटक रहा था, मेरे जीवन का अंधकार है प्रभु तुमने आके हर लिया। उसके पैर जमीन पर नहीं रहते, उसकी खुशी आसमान छूती रहती है, सबको अनुभव है। पर धीरे धीरे खुशी का, नशे का पारा डाउन होने लगता है। आज हम कुछ कारणों को आपके सामने रखेंगे जिसके कारण ये नशा और खुशी डाउन होती है, हमारी खुमारी कम होने लगती है। हालांकि भगवान से मिलन के अनेक अनुभव हो जाते हैं, शिव बाबा की मदद के भी बहुत सारे अनुभव होने लगते हैं, बाबा हमें बहुत प्यार करता है, ये आभास भी बहुत अच्छी तरह होने लगता है। परंतु पहली बात तो ये कि हमारी धारणाएं बहुत सूक्ष्म हैं, प्योर बनना है। उस खुशी और नशे में तो प्योरिटी इजी लगती है। जैसे ही मनुष्य काम धंधे में बिजी होता है और खुशी और नशा कम होता है तो प्योरिटी भारी लगने लगती है। फिर खुशी और नशा और डाउन होने लगता है। फिर मनुष्य क्या गलती करता है, आलस के अधीन होने लगता है। सवेरे उठना, भाई रोज रोज उठना है तो बड़ा भारी काम है, कभी कभी उठना होता तो ठीक था। रोज Murli सुनने जाना, तैयार होके जाना, आज देर से सोए थे, आज मेहमान आ गए थे, बड़ा भारी काम है। अच्छा ये हमने मार्ग अपना लिया, हमारा तो सुख भरा जीवन ढीला पड़ गया। मनुष्य ये सोचता है तो ढीला हो जाता है। ढीला होने से ईश्वरीय मदद कम हो जाती है। जो जीवन में एक उमंग उत्साह रहना चाहिए वो भी फीका पड़ने लगता है। एक ये बड़ा कारण होता है आलस और अलबेलापन। फिर संगठन में रहते हैं, दूसरों को देखा, कि वो तो भोजन खाते हुए बातचीत कर रहे हैं, तो सोचते हैं हमने तो सुना था योग युक्त होकर भोजन खाना चाहिए, हम तो बहुत साइलेंस में योग युक्त होकर भोजन करते थे, ये तो सभी लोग ऐसे ही कर रहे हैं। ढिलाई आने लगी। दूसरों को देखने से बहुत ढिलाई आती है। अरे योग में उन्हें पता चलता है फलाना भी नहीं उठता, फलानी भी नहीं उठती, हमें ही क्या पड़ी है, जो भाग्य मिलेगा ले लेंगे ना, और ढीले हो जाते हैं। तो दूसरा बड़ा कारण है दूसरों को देखना, उनकी कॉपी करना। बाबा ने बहुत हंसाया था एक बार। चार भाई एक कमरे में सोए हुए हैं, एक की आंख खुलती है सवेरे साढ़े तीन बजे, वो रजाई से मुंह निकाल के देखता है, बाकी तीन तो सोए हुए हैं, वो भी सो जाता है। हंसाया था बाबा ने बहुत। तो ये दूसरों को कॉपी करना, इससे गिरावट बहुत आती है। कुछ लोग ऐसे होते हैं, उनकी आंख खुली, उन्होंने देखा बाकी सब सोए हुए हैं, तो वो जागृत हो जाते हैं, अच्छा ये अपना भाग्य गंवा रहे हैं, मैं इनसे ज़्यादा भाग्य, श्रेष्ठ भाग्य बनाऊंगा, और वो उठकर तेज पुरुषार्थ करने लगता है। ये रियल बात। दूसरों को देखकर उनकी कमजोरियों को फॉलो नहीं करना, उनकी कमजोरियां देखकर वो कमजोरी मेरे अंदर तो नहीं है, ये चेक कर लेना और उसको चेंज कर देना, ये बहुत आवश्यक होता है। तीसरी बात होती है क्वेश्चंस उठना। ये बाबा के महावाक्य हैं, एक पूरी Murli चली थी इस पर। क्वेश्चंस बहुत उठाते हैं दूसरों के प्रति, अपने प्रति नहीं, कि मेरे मन में बहुत ऊंचा लक्ष्य था, मैं ये क्या कर रहा हूँ, दूसरों के लिए क्वेश्चन करेंगे, यज्ञ में ये ऐसा क्यों कर रहे हैं, फलाना भाई इतना पुराना है वो ऐसा क्यों कर रहा है, फलानी टीचर भी ऐसे बोलती है, देखो मुझे तो क्यों, क्या क्या होगा, ये क्यों क्या, बाबा के शब्दों में ये क्वेश्चन मार्क टेढ़ा है ना, फुल स्टॉप तो सीधा है, क्वेश्चन मार्क टेढ़ा है तो स्थिति को भी टेढ़ा कर देता है। सारी स्थिति लोप होने लगती है। जितने क्वेश्चंस मन में उठेंगे, भगवान के शब्द, प्रश्न जितने मन में उठेंगे, प्रसन्नता उतनी ही खत्म होती जाएगी। जहाँ प्रश्न बहुत हैं वहाँ प्रसन्नता नहीं है। प्रश्न माना क्वेश्चन, प्रसन्नता माना हैप्पीनेस, चेयरफुलनेस। तो ज्ञान के क्वेश्चन उठाना वो एक अलग बात है, वो उससे तो हमारा ज्ञान बढ़ेगा, लेकिन व्यवस्था में दूसरों के पुरुषार्थ को देखकर, इस संसार में जो कुछ होता है उसको देखकर, ये क्यों हो रहा है, बाबा ऐसा क्यों नहीं करता है, ये सब बातें मन को भटका देती हैं।
अगली बात बाबा ने कही और ये बिल्कुल सत्य नजर आती है, करेक्शन करना। दूसरों को करेक्ट ज्यादा करने लगते हैं, अपने को करेक्ट करना है ये भूल जाते हैं, दूसरों को संपूर्ण बनता हुआ देखना चाहते हैं, मैं भले ही पीछे रह जाऊं। गलत मेंटलिटी हो गई है। भूल गए हैं कि कलयुग के अंत में सभी आत्माएं नीचे उतर आई हैं, यहाँ कोई भी संपूर्ण नहीं है, किसी में कोई कमी, किसी में कोई कमी, किसी में कोई कमी। करेक्शन तो हमें खुद को करना है, दूसरों के पुरुषार्थ को तो साक्षी होके देखना है, और अगर हमारा उनसे प्यार है तो उन्हें वाइब्रेशंस देकर या शब्दों से उमंग उत्साह दिलाना है, मोटिवेट करना है। करेक्शन देते रहने से अपना कनेक्शन शिव बाबा से टूट जाता है। बहुत सुंदर शब्द भगवान ने बोले, अगर तुम करेक्शन के चक्कर में पड़ गए, ये चक्रव्यूह है, तो दूसरों को ही देखते रहोगे और फिर बाबा से, शिव बाबा से कनेक्शन कट ऑफ हो जाएगा और तुम्हारी स्थिति दिनों दिन डाउन होती जाएगी। और अगली बात बताई, कंप्लेंट्स करना, दूसरों पे ब्लेम लगाना। इसमें भी ये दिखाई देता है ऐसी आत्माओं को गुह्य ज्ञान नहीं है, इस विश्व ड्रामा की भी संपूर्ण नॉलेज नहीं है। वे दूसरों के बारे में सोचते हैं, परचिंतन ज़्यादा करते हैं, प्रदर्शन कहते हैं इसे हम, दूसरों को देखना, उनकी बुराइयां देखना, उनमें क्या क्या कमजोरियां हैं, वो कहाँ कहाँ ढीले हैं, ये देखना, प्रदर्शन और परचिंतन, दूसरों का बहुत चिंतन करना, व्यर्थ चिंतन जिसे कहते हैं। तो कंप्लेंट के साथ ये दोनों भी चलते हैं, इसलिए खुशी का पारा डाउन होता रहता है, स्थिति बिगड़ती जाती है, मन निराश हो जाता है, सभी ऐसे ही हैं, कोई भी तो अच्छा पुरुषार्थी मुझे नहीं मिलता। एक कह रहे थे कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं मिला जो ज्ञान मार्ग पे चलते हुए संपूर्ण सत्य हो। हमारी एक बहन ने उसे बहुत अच्छा उत्तर दिया, नहीं मिला ना, बहुतों को ढूंढ खोज है इसकी, तुम बन जाओ तो बहुतों की खोज समाप्त हो जाएगी। वो सोच लज्जा आ गई उसे कि शायद मैं भी नहीं हूँ, उसने तो सोचा था दूसरे ही नहीं है। तो अगर हमें निरंतर खुशी में, उमंग उत्साह में, प्रभु प्राप्तियों की अनुभूतियों में मगन रहना है तो एक महान लक्ष्य को सदैव अपने सामने रखकर चलें। मुझे ये प्राप्त करना है, मुझे और कुछ नहीं देखना। जैसे होशियार स्टूडेंट, टॉप मोस्ट स्टूडेंट कभी कमज़ोर विद्यार्थियों को देखकर अपने को कमज़ोर नहीं करते। उन्हें तो लक्ष्य रहता है मुझे 95% मार्क्स लाने हैं, बस वही सामने है, कौन क्या कर रहा है इसको वो नहीं देखते। हम भी गॉडली स्टूडेंट हैं।
पास विद ऑनर होना है, महान स्टेटस को प्राप्त करना है, इसलिए उस लक्ष्य को सामने रखते हुए और कुछ न देखते हुए उमंग उत्साह से निरंतर अपने लक्ष्य की ओर चलेंगे, तब ये जीवन सफल होगा। ओम शांति।